यहाँ पे लिख दिए। चलिए एक सवाल देखते हैं। आपके सामने एक सवाल है, बड़ा छोटा सा सवाल है और हम, हमारे पास दोनों बातें यहाँ पे गिवन है, तो हम देखते हैं क्या कर सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि इस सवाल में काफी बच्चे तो जवाब मुझे दे ही देंगे, बहुत सारे ढेर सारे स्टूडेंट को इनका आंसर पता होगा और वो दे देंगे, मैं इतना मानता हूं, क्योंकि इतना आसान चैप्टर ही है। अब मैं आपसे ही पूछूंगा और धीरे धीरे करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। पहला क्वेश्चन है, बाकी कॉलम बहुत बड़े बड़े खींच लिए मैंने, काम का है नहीं इतना। प्लस और माइनस, प्लस और माइनस, ओके। ये तो लॉस वाला है ना, लॉस वाला बाद में, पहले प्रॉफिट वाला देख लेते हैं। क्या ये प्रॉफिट वाला है? हाँ ये प्रॉफिट वाला है। तो लॉस वाला भी देखेंगे, चिंता मत करो, लॉस वाला भी करेंगे, कुछ फर्क नहीं है लॉस में। वहां पे नेट लॉस दे रखा था इसलिए उस पेज को स्किप कर दिया, कोई बात नहीं। पर्टिकुलर क्या आएगा सर? सी आर एस। मैं शॉर्ट फॉर्म यूज कर रहा हूं, आप नहीं कर सकते, नंबर कट जाएंगे एग्जाम में। चलिए सर, क्या कहता है? प्रॉफिट दे रखा है और कॉस्ट के नीचे दे रखा है, प्रॉफिट दे रखा है कॉस्ट के नीचे। क्वेश्चन कुछ बच्चों को ना दिख रहा हो, अब दिख जाएगा। सर प्रॉफिट दे रखा है किसके नीचे? कॉस्ट के नीचे। अरे हाँ अच्छा, ये ऊपर आ गया, मैं कहूँ प्रॉफिट कहाँ चले गया? ये रहा प्रॉफिट, ये रहा प्रॉफिट पचास हजार। तो हम लेंगे profit as per, profit as per, as per cost, और लीजिए जी पचास हजार लिख दिया, पचास हजार लिख दिया। अब कहता है marketing overhead, marketing overhead cost में आठ हजार और फाइनेंस में आठ हजार, मतलब दोनों जगह आठ हजार लिखा है तो प्रॉफिट पे तो इंपैक्ट ही नहीं आया, तो इसलिए इसका कोई काम नहीं है। यानी सर ये भी सोचना पड़ेगा क्या? बिल्कुल, अगर कॉस्ट और फाइनेंस में दोनों चीजें खर्चे या इनकम बिल्कुल सेम है तो प्रॉफिट तो डिफर हुआ ही नहीं होगा। जैसे कि यहां पे बोला मार्केटिंग ओवरहेड आठ हजार आठ हजार, मैंने बोला अब ये किसी काम का नहीं है। Provision for bad debt, sir provision for bad debts cost में नहीं आता, सिर्फ फाइनेंस में आता है। और प्रोविजन फॉर बैड डेट्स क्या है? सोचो, दिमाग लगाओ, मैं लिख रहा हूं, आप सोचो, आप भी कमेंट में भी जवाब दो। प्रोविजन फॉर बैड डेट्स क्या होता है? प्रोविजन for bad debts, bad debts. बच्चे ने बताया provision for bad debt sir खर्चा है, तो चलो खर्चा तो पता चला, लेकिन उससे प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ा होगा, प्रॉफिट पे क्या फर्क पड़ा होगा बता दीजिए फटाफट। प्रॉफिट श्रुति जो अंडर रिकवर जो भी है डाउट तो वो चीजें समझा देंगे। तो सर बच्चे कह रहे हैं कि sir provision for bad debts हमारा प्लस बता रहे हैं बच्चे, ध्यान से सुनिए। Provision for bad debts is a expense. Sir क्या बात कर रहे हो, ये एक्सपेंस है, और एक्सपेंस कहाँ पे दे रखा है हमें, एक्सपेंस दिखा रखा है कहाँ, फाइनेंस बुक में, ये भी चेक करो। तो फाइनेंस में अगर हमने खर्चा दिखा रखा है तो फाइनेंस का प्रॉफिट घट रहा होगा, तो हम भी स्टेटमेंट में माइनस कर देंगे, that is ये आ गया हमारा पांच हजार, पांच हजार। किसी को डाउट इसमें बताइए, एक एक पॉइंट पूछ के करेंगे। प्रॉफिट माइनस होगा, माइनस होगा, माइनस होगा, माइनस होगा, माइनस होगा, इल्मा ने भी बता दिया माइनस होगा। सभी को ये समझ में आया? एक बच्चे ने तो पूरा आंसर ही निकाल के दिखा दिया मुझे, दिया आपने तो आंसर ही निकाल दिया। फिर रुक जाओ हम भी चेक करते हैं क्या आंसर आया। चलिए, फैक्ट्री ओवरहेड, ओवरहेड खर्चा, यहां पे कॉस्ट में पिचासी सौ, यहां सात हजार, इसका मतलब यहां कंपेयर करेंगे। फैक्ट्री ओवरहेड, फैक्ट्री ओवरहेड कहता है सर कॉस्ट में जो है, कॉस्ट में जो है वो पिचासी सौ दिखाया है, लेकिन फाइनेंस में सात हजार दिखाया है। तो हमें तो सोचना किसके बारे में है, और डिफरेंस से फर्क आ रहा होगा। तो फाइनेंस में हमने ये खर्चा कम दिखाया हुआ है, और खर्चा कितना कम दिखाया हुआ है, पंद्रह सौ रुपए। तो पंद्रह सौ अगर आपने फाइनेंस में कम खर्चा दिखाया है तो उसके प्रॉफिट पे सोचिए दिमाग से क्या फर्क हुआ है। तो प्रॉफिट बढ़ रहा होगा तो हम भी बढ़ा देंगे। कितने से बढ़ रहा होगा, पंद्रह सौ से। सोच पा रहे हैं जैसे मैं सोच रहा हूं, आपको ऐसे ही सोचना है। डायरेक्टर फीस कहता है भैया डायरेक्टर फीस एक खर्चा होता है जो कि सिर्फ फाइनेंस में है। ये मैं बच्चों से पूछूंगा, director fee sir director fee कहां जाएगा बताइए। डायरेक्टर फी ऐड हो बाय पंद्रह सौ, बच्चों ने बताया ऐड बाय पंद्रह सौ, बिल्कुल ठीक। डायरेक्टर फी, डायरेक्टर फी होता है खर्चा, और कहां है, सिर्फ फाइनेंस में। तो फाइनेंस के प्रॉफिट घट गया और उससे हमारा स्टेटमेंट भी क्या होगा, घट जाएगा। सर कितने से, दो हजार। सर ये सवाल ना दस नंबर का आता है और मुझे समझ में नहीं आता, ये एक तरह से लकी ड्रॉ है बच्चे के लिए। तो, तो इनकम टैक्स पंद्रह हजार, इनकम टैक्स पंद्रह हजार, तो इनकम टैक्स फाइनेंस में आ गया होगा। जब फाइनेंस में आया होगा तो खर्चा बढ़ गया, और खर्चा बढ़ने की वजह से हमारा प्रॉफिट कम हो गया होगा, तो माइनस में income tax, income tax, income tax और माइनस में कितना, पंद्रह हजार।
Rent of on premises, rent of on premises यानी रेंट ऑन प्रीमिसेस का क्या है हमारा, ये हमारा खर्चा है एक, rent of on premises, income tax minus, ये क्या है हमारा एक खर्चा है। तो ये खर्चा सिर्फ और सिर्फ कहां है, कॉस्ट शीट में खर्चा है। तो कॉस्ट शीट में खर्चा का मतलब कॉस्ट का प्रॉफिट कम, और कॉस्ट का प्रॉफिट कम का मतलब फाइनेंस का ज्यादा। तो हम क्या करेंगे, बढ़ा देंगे। रेंट, रेंट कॉस्ट में दिखा रखा है, यहां नहीं दिखा रखा, कितने, छह हजार रुपए। रेंट के बाद डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन, तो चलिए डेप्रीशिएशन की बात करते हैं। सर कॉस्ट के अंदर डेप्रीशिएशन है ग्यारह दो सौ पचास और फाइनेंस में मेरा है बारह हजार। तो दिमाग आपको लगाना है, यानी सर साढ़े सात सौ रुपये का फर्क, और साढ़े सात सौ रुपये फाइनेंस में ज़्यादा है, और अगर साढ़े सात सौ रुपये डेप्रीशिएशन फाइनेंस में ज़्यादा है तो इसका मतलब सर उसका प्रॉफिट कम आ रहा होगा, कम आ रहा होगा साढ़े सात सौ से, तो हम भी माइनस कर देंगे कितना, साढ़े सात सौ, सात सौ पचास। चलिए इसके लाइन को थोड़ा इंक्रीज कर लिया जाए और थोड़ा सा स्पेस बना लिया जाए।
सर ये वाला पॉइंट फिर।
डेप्रीशिएशन, डेप्रीशिएशन वाला पॉइंट बोला गया एक बार और देखिए। डेप्रीशिएशन में क्या कहता है, डेप्रीशिएशन कहता है कॉस्ट में तो हमने इतना लगाया खर्चा, फाइनेंस में ये लगाया, तो मतलब साफ साफ है कि हमने फाइनेंस में खर्चे को ज़्यादा दिखाया है, इसका मतलब उसका माइनस में जाएगा, तो इसलिए हमने साढ़े सात सौ माइनस में किया। सर साढ़े सात सौ क्यों, जितना ज़्यादा होगा या जितना कम होगा उसी खर्चे से ट्रीट करेंगे, ठीक है। चलिए ट्रांसफर फी क्रेडिट, यहां पे वर्ड है क्रेडिट मतलब इनकम, तो share transfer fee, share transfer fee, sir share transfer fee जो है वो फाइनेंस के अंदर आ गया है, तो पैसा इनकम हो गया है फाइनेंस में, तो यानी प्लस हो जाएगा कितने, एक हजार रुपए। एडमिनिस्ट्रेटिव ओवरहेड, सर यहां पांच और यहां आठ, तो admin overhead, admin overhead sir ये खर्चा है, खर्चा है सर एडमिन ओवरहेड। सर कहता है सर भैया कॉस्ट के अंदर ना पांच हजार खर्चा दिखाया, लेकिन फाइनेंस में आठ हजार, इसका मतलब क्या, इसका मतलब फाइनेंस में ज्यादा खर्चा दिखा दिया गया है, यही बात हुई। और फाइनेंस में ज्यादा खर्चा दिखा दिया मतलब प्रॉफिट कम हो गया तीन हजार से, तो हम भी क्या कर देंगे माइनस। बस अब कुछ नहीं बचा, अब कुछ नहीं, अब तो हमें एक काम करना है, टोटल, टोटल, तो टोटल करते हैं फटाफट से, टोटल करते हैं सर फटाफट। चलिए पचास हजार, पंद्रह सौ, छः हजार, एक हजार, तो ये आ गया fifty eight, fifty eight five hundred, और यही टोटल इधर लिखना है फिफ्टी एट फाइव हंड्रेड, यही टोटल इधर लिखना है। अब जो डिफरेंस आएगा इधर लिखेंगे profit as per, profit as per sir किसके हिसाब से, कॉस्ट से था तो ये फाइनेंस से होगा, फाइनेंस से होगा, माइनस कर देते हैं सर पाँच हज़ार माइनस दो हज़ार माइनस पंद्रह हज़ार माइनस सात सौ पचास माइनस तीन हज़ार, ये आ गया बत्तीस सात सौ पचास, बत्तीस सात सौ पचास। आपके किताब का ही सवाल है ये टेन पॉइंट टू, आप देखिए आपके किताब का ही सवाल है, ऐसा नहीं कि मैं अलग करा रहा हूं। मेरा मेन पर्पस है डीयू को साथ में, और किसी भी यूनिवर्सिटी का बच्चा हो तो सवाल तो सवाल होता है, और मैं सारे सवाल कराऊंगा जो किताब के, जैसे हमने कॉन्ट्रैक्ट में किया, फिर बाद में मैं सोच रहा हूँ टेन ईयर एक ही बार में निपटा दूंगा, जैसे जैसे समय मिलेगा वो कर लेंगे। इस सवाल में किसी बच्चे को दिक्कत है तो बता दें सर। फैक्ट्री ओवरहेड रिपीट कर दें, फैक्ट्री ओवरहेड, तो सर फैक्ट्री ओवरहेड कहता है कॉस्ट में था पिचासी सौ और फाइनेंस में सात हजार, मतलब सर फाइनेंस में, फाइनेंस में हमारा कम खर्चा है, कम खर्चा है, कितने से कम खर्चा है, पंद्रह सौ रुपए से कम खर्चा है, तो फाइनेंस में अगर कम खर्चा है तो प्रॉफिट अप होगा, तो इसलिए पंद्रह सौ प्लस कर दिया गया, इसलिए पंद्रह सौ प्लस कर दिया गया। सर वीडियो बफर हो रहा है, चलिए इसको रिफ्रेश कर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।